प्यारे दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक बहुत ही अनोखे वीडियो में। दोस्तों, यह वीडियो आपकी ज़िंदगी में बहुत काम आएगा, क्योंकि इस वीडियो में ऐसी इंफॉर्मेशन है जो शायद आपने पहले कभी सुनी नहीं होगी। और हो सकता है कि मैं जो बता रहा हूँ, मैं जो शेयर करने जा रहा हूँ इस वीडियो में आपके साथ, हो सकता है आपकी ज़िंदगी भी बदल दे, वो आपकी ज़िंदगी से निगेटिविटी को दूर कर दे। निगेटिविटी ऐसी है दोस्तों कि जैसे पीछे जो बैकग्राउंड है dark, it is the darkness and we are always, हम लोग उसे उसे देखना नहीं चाहते, उसके साथ कुछ करना नहीं चाहते। उसको हम एक स्टोर हाउस में, जिसको हम हमारा सबकॉन्शियस कहते हैं, हमारा अनकॉन्शियस कहते हैं, उसमें हम हमेशा दबा के रख देना चाहते हैं। लेकिन होता ऐसा है दोस्तों कि जब भी हम व्यवहारिक जगत में आते हैं, संसारिक जगत में आते हैं, तो बात बात में जो हमने दबाया है भीतर, वो उभर के सामने आ जाता है। हमारा गुस्सा उभर के सामने आ जाता है, हमारे भीतर का जो, हमारे भीतर की जो कामुकता है, जो सेक्सुअलिटी है हमारे भीतर की, वो उभर के सामने आ जाती है। हम लोगों के साथ सहज नहीं हो पाते, क्योंकि इतना कुछ दबा दिया है हमने भीतर हमारे कि वो अलाउ ही नहीं करता कि हम बिल्कुल एक फ्री, जैसे यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे मेरे सामने बहुत सारे पंछी हैं और जब मैं उन्हें देखता हूँ तो they are very much free with each other. बहुत सहज रूप में कभी वो मिलेंगे, कभी वो बिछड़ जाएंगे, बहुत सहज रूप में उनका व्यवहार है एक मेक के प्रति। लेकिन दोस्तों, हम मनुष्य, हम लोगों ने इतना कुछ दबा दिया है हमारे भीतर के हम सहज नहीं हो पाते। और अगर हम सहज नहीं हो पाते हैं तो हम कोई भी रिलेशनशिप को मेंटेन नहीं कर सकते दोस्तों, चाहे वो हमारे बच्चों के साथ में हो, चाहे वो हमारी गर्लफ्रेंड के साथ में हो, हमारी वाइफ के साथ में हो। सहजता हर स्टेप में इम्पॉर्टेंट है। सहजता का मेरा मतलब है नेचुरल, एक फ्लो चाहिए, एक स्पॉन्टेनिटी चाहिए हमारे स्वभाव में, वो नहीं आ पाती है। तो दोस्तों, आज की जो टेक्निक है ये बेस्ड है लॉ, इसको ठीक से सुन लीजिए दोस्तों, बड़ा कंफ्यूजन है इसमें, लॉ ऑफ एफर्मेशंस में। ये जो टेक्निक है ये लॉ ऑफ एफर्मेशन की टेक्निक है, लॉ ऑफ अट्रैक्शन की नहीं है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन और लॉ ऑफ एफर्मेशन में बहुत ज़्यादा अंतर है दोस्तों। कुछ लोग समझते ही नहीं है लॉ ऑफ, वो ऐसा समझते हैं कि <laughs> लॉ ऑफ अट्रैक्शन he law of affirmation है या लॉ ऑफ अफर्मेशन he law of attraction है। हो सकता है लॉ ऑफ अट्रैक्शन पे जो लोग बात करते हैं उन्हें लॉ ऑफ अफर्मेशन की कोई जानकारी ही नहीं है।
To be very clear, to be very specific, law of affirmation वो लॉज है जो हम अपने आप को जो हम अपने आप को सूचनाएँ दे रहे हैं। हम प्रतिपल हमारे दोस्तों, हम प्रतिपल हमारे ब्रेन को कुछ ना कुछ सूचनाएँ दे रहे हैं। आप अगर स्पिरिचुअल पाथ पे हो तो ये वीडियो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम का है कि हम प्रतिपल हमारे ब्रेन को कुछ ना कुछ सूचनाएँ दे रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल के जैसे हम घर से निकलते हैं, कोई हमें ट्रेन पकड़नी है सपोज, तो हम पहले ही उसको एज्यूम कर लेते हैं कि काश वो ट्रेन मेरी छूट ना जाए, वो ट्रेन अर्ली ना आ जाए, मेरे गाड़ी ना पंचर हो जाए या कुछ कुछ भी। दोस्तों, हम हमेशा कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ सूचनाएँ दे रहे हैं हमारे मन को, और हमारा मन इतना कंफ्यूज स्टेट में है कि कौन सी सूचना लूँ और कौन सी सूचना एग्जीक्यूट करूँ, वो बहुत कंफ्यूजन है। और जो भी आउटकम आता है उससे हम खुश नहीं हो सकते जीवन में। क्योंकि ऐसा समझो दोस्तों कि एक ही रूम में चार रेडियो बज रहे हैं, किस एक में क्लासिकल बज रहा है, एक में बॉलीवुड बज रहा है, एक में सूफी बज रहा है, एक में कवालीज बज रही है। चारों एक साथ में चालू हो गए, लेकिन एक भी चीज ठीक से नहीं सुने आ रही है। हमारे भीतर फियर है, हमारे भीतर सैडनेस है, हमारे भीतर एंगर है, बहुत सारे इमोशंस हमने, जैसे मैंने पहले कहा कि सबकॉन्शियस में हमने दबा के रखे हैं। तो ये जो टेक्निक है दोस्तों, लॉ ऑफ Affirmation, ये बहुत अचूक शस्त्र है। Law of affirmation works as a medicine. और ये जो वीडियो है, ये जितने भी यूट्यूब पे आज तक लॉ ऑफ अट्रैक्शन के या लॉ ऑफ Affirmation के वीडियोस बने हैं, उन सब में एक बात उन्होंने ज़रूर स्किप कर दी है, जो मैं इस वीडियो में कवर करूंगा दोस्तों। If you are on a spiritual journey, otherwise it is okay for you. मेरा जो आधा जो मैं बताऊंगा उतना ही आपको फॉलो करना है। तो क्या करें दोस्तों, सबसे पहली चीज तो अपने जितने इमोशन, जो चीफ इमोशन है आपके, मैं चीफ इमोशन पे फिर किसी वीडियो में बात करूंगा। चीफ इमोशन यानी जो इमोशन बार-बार आ जाते हैं, जो एक कोई इमोशन है वो बार-बार आ जाता है, चाहे वो लस्ट का हो, चाहे वो ग्रीड का हो, चाहे वो सेक्स का हो, कुछ भी। तो कोई भी एक इमोशन ले लीजिए, फॉर एग्जाम्पल सैडनेस।
सैडनेस, तो एक पेपर ले लीजिए दोस्तों, उस पे वो सारे इमोशन लिख दीजिए जिससे आप, जिसे आपने दबाए हैं जिंदगी में। सैडनेस है, ये बहुत दबाते हैं हम लोग। कोई पूछता है यार इतना उदास क्यों दिख रहा है, तो हम कहते हैं कि अरे मैं और उदास, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, मेरे जितना तो जॉली आदमी नहीं है, मेरे जितना तो जॉयस आदमी नहीं है, मेरे जितना तो पॉजिटिव आदमी नहीं है। So we don't want to show the darkness. एक हम लोग सैडनेस को ले लेंगे, ठीक है। ऐसे 20-25 इमोशंस आप लिख डालिए अपने कागज पे और उसको संभाल के रखिए। और एक साइड में तो इमोशन लिख लीजिए और उसके अपोजिट में उसके विरुद्धार्थी भी लिख दीजिए। जैसे फॉर एग्जांपल सैडनेस का जो विरुद्ध होगा वो होगा जॉय, एंगर का जो विरुद्धार्थी है वो होगा चीयरफुलनेस, है ना। तो उनके जो विरुद्धार्थी है, चाहे तो उसे गूगल भी कर सकते हो आप, जरूरी नहीं है अपनी बुद्धि लगाओ आप, उसको गूगल भी कर सकते हो या किसी को पूछ सकते हो कि किसी आप, आपके घर में अगर कोई बच्चे हैं उनको पूछ लीजिएगा कि भाई इसका अपोजिट क्या होता है। तो एक सैडनेस हमने इमोशन ले लिया दोस्तों। अब करना क्या है, लॉ ऑफ एफर्मेशंस सबसे ज़्यादा तेज, सबसे ज़्यादा सटीक कहाँ काम करते हैं? दो ही वक्त है दोस्तों, तीन वक्त है मैं तो कहूँगा, तीन वक्त। ये जो तीसरा वक्त है ये किसी ने नहीं जाना, मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि तीसरा वक्त कौन सा है। सबसे पहला जो वक्त है वो तो है रात को सोने से पहले, ठीक है दोस्तों। दूसरा जो वक्त है वो है सुबह उठने के बाद आंख खोलने के पहले। और तीसरा जो वक्त है जब भी आप खुश होते हो वो वक्त। जब भी आप खुश होते हो दोस्तों, आपका चित्त एकदम छतरी के माफिक खुल जाता है, अम्ब्रेला के माफिक, है ना, खुले आसमान जैसा हो जाता है। तो सबसे पहले तो आपको ये एफर्म करना है कि joy is coming into my life. Sadness को हम लोगों, हम लोगों को सैडनेस पे अगर काम करना है तो हम अंधेरे पे काम नहीं करेंगे, हम सीधा उजाले पे काम करेंगे कि हम ये एफर्मेशन देंगे कि भाई joy is coming into my life, it is increasing, the quantum of joy is increasing day by day, and I am feeling the thrill of joy 24 hours.
ऐसा कुछ बहुत पॉजिटिव आप लिख लीजिए आपकी मातृभाषा में, जो भी आपकी मातृभाषा होगी उसमें लिख लीजिए एंड स्टार्ट एफर्मिंग इट. इसको एफर्म करना शुरू कर दो दोस्तों। इसको एफर्म करना है, चाहे तो वो एक लाइन का भी हो सकता है, एक लाइन का अगर हो तो बहुत अच्छा, कि I am feeling joyous day by day, I am feeling joyous every moment in my life. ये एक बहुत अच्छा एफर्मेशन है कि I am feeling joyous every moment in my life. Okay, if इस एफर्म, इफ इस एफर्मेशन को 20 बार आपको दोहराना है दोस्तों, 19 बार नहीं, 20 बार। आपको इस एफर्मेशन को 20 बार दोहराना है और इसको दोहराते दोहराते अगर आप सो जाओ तो बहुत अच्छी बात है। फिर affirmation will be the last thing you do in night, it will be an last thing you do in night. Okay, इसको 20 बार दोहराना है और दोहराना ऐसे है कि आप इसको सुन पाओ। You should listen what you are saying, है ना। इसका इफेक्ट डबल हो जाएगा दोस्तों। और ये कहते कहते ही आपको सो जाना है। और फिर, फिर क्या करना है दोस्तों, जब भी आप उठो तो इसको दोहराते दोहराते उठना है और उठने के बाद में भी आंख खोलने के पहले इसको 20 बार दोहराना है। सुबह का जो एफर्मेशन होगा कि today I will feel joy in my life, today I will feel joy in my life, या जो भी होगा, for 24 hours I will be feeling joyous, for 24 hours I will be feeling joyous, for 24 hours I will be feeling joyous, या जो भी आपको एफर्मेशन बनाना है दोस्तों, ये तो मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं। And continue it for 7 days. Whenever you feel happy in between, जब भी ऐसा लगे कि जॉय आया आपकी जिंदगी में, just thanks, thank you, thank you joy. Invite the energy of joy in your life, है ना। एफर्मेशन देने के पहले सबसे पहले दिन आप इसको इंस्टॉल कर लेना, बैठ जाना एक गद्दे पे, आपके दोनों हाथों को खोल देना and, and just pray to the energy of joy. This all are energies friend. The fact is we don't invite joy in our life. The fact is we don't invite it. So just, uh, invite the energy of joy in your life, that dear joy, dear energy of joy, I invite you wholeheartedly in my life. Just go on inviting the energy of joy. So friends, ये हो गया रूटीन आपका। आपको ये करना है फॉर अ वीक, एक हफ्ते तक आपको ये करना है दोस्तों।
जैसे ही इस इस चीज़ को बहुत गौर से सुन लीजिए दोस्तों, जैसे ही आपको इसका एविडेंस मिल जाए, मन इस चीज़ को फिर दोबारा करना चाहेगा, क्योंकि आपका मन हमेशा खुश होना चाहता है। उसने सीख लिया है दोस्तों। So friends, start with installation, invite the energy of joy in your life, है ना। इसके लिए आप जो भी एफर्मेशन बनाना चाहते हो, जो भी वर्ड्स बनाना चाहते हो, सुंदर से शब्द इनविटेशन के लिए बना लीजिए, and then lie down and affirm कि joy is coming in my life, I am feeling joyous. ऐसे ही दोस्तों, जैसे ही एविडेंस मिल जाए आपको और आप देखो कि एक हफ्ता लगेगा दोस्तों इस लॉ ऑफ Affirmation को काम करने के लिए आपकी ज़िंदगी, it will take seven days. जैसे ही सेवन डेज में आप देखोगे कि आपकी ज़िंदगी में जॉय आना शुरू हो गई है, उसको और तेज कर दो दोस्तों। उसको फिर हो सकता है तीन चार दिन और बढ़ा लो, हो सकता और एक हफ्ता इसको बढ़ा लो, and then drop it and then start the second जो हमने फेरिस्त बनाई थी। फिर आप काम करो आपके फियर पे। फियर का अपोजिट होता है दोस्तों करेज। हम लोगों ने बहुत फियर को दबा के रखा है हमारे भीतर। फिर काम करो करेज पे दोस्तों। I am feeling courageous in my life. जो भी एफर्मेशंस आपको बनानी है, खूब एफर्मेशंस बनाओ दोस्तों करेज के लिए। osho को सुनो, osho क्या कह रहे हैं करेज पे, उसको सुन के एफर्मेशंस बनाओ। और ऐसे धीरे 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 दोस्तों जो भी आपके चीफ वीकनेसेस है उस पे काम करिए। So this is the technique. Affirmation is affirming your mind what to do. It is not affirming your mind what not to do. Affirmation is affirming your mind what to do. चित्त ही मंत्र है दोस्तों, शिव का ये सबसे पहला सूत्र है, चित्त ही मंत्र है। Man is what he think it he is. Okay, what you affirm yourself, आप क्या संदेश देते हो आपके मन को, मन उसको पूरी तरह से पकड़ लेगा। अब दोस्तों इस चीज को जब आप छह सात महीने कर लो, अब मैं आपको वो बात बताता हूँ दोस्तों, जो स्पिरिचुअल सीकर है वो गौर से सुने कि हाँ, आपके जीवन में जब बहुत जॉय आ जाए, बहुत करेज आ जाए, फिर दोस्तों नाउ जो वेस्टर्न फिलोसॉफी है दोस्तों वो यहीं रुक जाती है। ईस्टर्न फिलोसॉफी में यह है कि ड्रॉप एवरीथिंग then, कि I am becoming thoughtless. एक बार आपका मन कमांड लेना सीख जाए तो वो ये भी कमांड ले सकता है दोस्तों कि मैं निर्विचार हो रहा हूं, मैं ध्यान में बहुत गहरे जा रहा हूं। ये कमांड्स भी हम आपका मन पिकअप करना शुरू कर देगा। फिर उसको आप कोई भी कमांड दोगे, ये सारी कमांड स्पिरिचुअल कमांड्स है दोस्तों कि मैं ध्यान में बहुत गहरा जा रहा हूं, मैं मैं विचार शून्य हो रहा हूं, मैं एक साथ में दो घंटे बिगर अपने शरीर को हिलाए बैठ सकता हूं। तो दोस्तों फिर तो आपके मज़े ही मज़े हैं, फिर तो आप ध्यान में बहुत गहरे जा सकते हो। लेकिन इसके लिए जो बेस है दोस्तों वो छः महीने का या तीन महीने का बेस रहेगा। जब तक आप अपने चीफ इमोशंस पे काम नहीं कर लेते दोस्तों, इस चीज़ के लिए कभी मत आप जाइएगा। कुछ लोग ऐसे हैं कि डायरेक्ट इस चीज़ पे जाना चाहेंगे, आपका मन उसे स्वीकार नहीं करेगा, क्योंकि आपके मन को आपकी बात स्वीकार करने की आदत नहीं है। आपकी अनकॉन्शियस बात स्वीकार करने की आदत है, लेकिन कॉन्शियसली जो कमांड दी जा रही है मन को, वो मन के लिए बड़ी अपरिचित है और मन अननोन से बहुत डरता है। सबसे पहले तो दोस्तों अपने मन के साथ परिचय बनाइए एफर्मेशंस के through. Let your mind be happy कि यस, ये आदमी जो बोल रहा है ये बहुत मुझे खुश करने के लिए बोलता है, है ना। Be a friend of your mind. So this is it दोस्तों। एंड यहाँ पे करना है आपने कि I am becoming thoughtless day by day. मैं ध्यान में बहुत गहरे जा रहा हूँ, मैं निर्विचार हो रहा हूँ। जब भी मैं बैठता हूँ साइलेंट सेटिंग में, मैं निर्विचार हो जाता हूँ। जब भी मैं सक्रिय ध्यान करता हूँ तो मैं पूरी तरीके से सक्रिय ध्यान कर पाता हूँ अपने संकल्प के साथ। मेरा संकल्प रोज प्रगाढ़ हो रहा है। बहुत सारी कमांड्स आप दे सकते हो दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। आशा करता हूँ कि आप मेरे हर वीडियो का लाभ लो दोस्तों। ऐसे वीडियो ये मैं अपने 27 साल के अनुभव से सारे सारी चीज़ें बना रहा हूँ और इन दिनों मेरे मेरे साथ में कुछ ऐसा हो रहा है कि कुछ ना कुछ शेयर करने के लिए मेरे पास में आ ही जाता है जो हम सबकी भलाई के लिए है दोस्तों। कुछ मंगल हो रहा है, मेरे मंगल में आप सहभागी हो। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। Thank you very much.